हमारे इस वर्तमान परिस्थिति में जो संघर्ष आते हैं, मन में चिंताएँ आती है, तनाव आता है और विविध कोविड नाइन्टीन के अलावा भी कितनी प्रकार की समस्याएँ वैयक्तिक जीवन में, सामाजिक जीवन में, राष्ट्रीय जीवन में आती ही रहती हैं। इन सब का बहादुरी पूर्वक कैसे मुकाबला करें, इसका बहुत अच्छा समाधान Swami Vivekananda जी ने दिया है। उसी को हम विविध उदाहरणों के द्वारा देखने का प्रयत्न कर रहे हैं। Swami Vivekananda जी के स्वयं के जीवन में कितना संघर्ष आया और किस प्रकार से उन्होंने उसका सामना किया, ये भी हम देख रहे हैं। साथ साथ में उनके जीवन उनके जीवन में जो विविध व्यक्तियों का समागम हुआ, उन लोगों को भी किस प्रकार से विविध संघर्षों में गुजरना पड़ा और उनको Swami Vivekananda जी ने किस प्रकार से हिम्मत दी, इसी की चर्चा हम लोग जब कर रहे हैं तो आज हम चर्चा करेंगे सिस्टर क्रिस्टीन के बारे में। सिस्टर क्रिस्टीन ने अपने जीवन में बहुत संघर्ष किया, शायद इसीलिए Swami Vivekananda जी उसको बहुत प्यार करते थे और बारंबार पत्र लिख करके उसका ढाढ़स बंधाए रखते थे। और भी कई कारण होंगे। पहली मुलाकात में मुलाकात में उसको दीक्षा दे दी, ब्रह्मचर्य दीक्षा भी कुछ ही दिनों में दे दी। और अभी तक हम मानते थे, पहले हम ऐसा मानते थे कि सबसे अधिक Swami Vivekananda जी जो लगभग 800 पत्र लिखे हैं, साढ़े सात सौ से 800 पत्र, कुछ कुछ नए नए पत्र आते रहते हैं, फिर से मिलते रहते हैं, तो समझ जाइए कि 745 पहले थे तो अभी 800 हो गए होंगे ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये 800 ज़्यादा से ज़्यादा पत्र अभी उपलब्ध हैं। उनमें से 41 लेटर्स, 41 लेटर अलासिंगा पेरुमल को लिखे गए। अद्भुत, बहुत ही पावरफुल, युवकों के लिए अत्यंत शक्तिवर्धक, वो कैप्सूल के समान वो कार्य कर सकते हैं, ऐसे पत्र हैं। पर उस दिन हमने देखा मिस मैरी हेल को, उन्होंने 47 पत्र लिखे, 47 लेटर्स। हम मानते थे कि यही सबसे ज़्यादा लेटर्स है, क्योंकि मिस मैरी हेल को अपने व्यक्तिगत जीवन की कई बातें बताते थे, उनके साथ एक विशेष संबंध था, एक प्रिय बहन को अपनी मन की सब बातें बताते थे, जो अनऑफिशियल बातें, जिसको हम बोलते हैं सो कॉल्ड अनावश्यक बातें, परंतु हमारे लिए Swami Vivekananda के जीवन के बारे में जानना जरूरी है, पर वो not related to his work और his business, पर उनके व्यक्तिगत जीवन से संबंधित ये बातें हमको मिस मैरी हेल के पत्र में लि-, मिलती है। और सिस्टर क्रिस्टिन को अभी-अभी नई फाइंडिंग जो मिली, बोशी शेन, उनके यहाँ वहाँ पर अल्मोड़ा में सिस्टर क्रिस्टिन लास्ट में अमेरिका, लास्ट अमेरिका में शरीर गया, उसके पहले वहीं पर थी, तो उनके पास से एक बहुत बड़ा कलेक्शन पत्रों का मिला, Swami Vivekananda जी के पत्रों का। और उन्होंने पहले जो पत्र हमको मिले थे, ये नए मिले, ये सब मिलकर के कुल 90 पत्र सिस्टर क्रिस्टिन को Swami Vivekananda जी ने लिखे। समझ कल्पना कर सकते हैं, 800 में से 90 पत्र तो केवल एक ही व्यक्ति को, सिस्टर क्रिस्टिन को, एक साधारण शिक्षिका Detroit की, कोई बहुत बड़ा कोई करोड़पति आदमी नहीं कि कोई आध्यात्मिक रूप से कोई बहुत बड़ा कोई साधु नहीं, ऐसा कुछ नहीं। अपने गुरु भाइयों के इतने पत्र नहीं लिखे, किसी और शिष्य को नहीं लिखे। ये अद्भुत बात, ऐसा विशेष प्रेम उनको ये सिस्टर कृष्ण के प्रति में दिया, पता नहीं क्यों। एक तो हो सकता है उसके जीवन में बहुत संघर्ष था, बहुत दुखी थी, उसको ढाढ़स बंधाने के लिए देते थे। और दूसरा कि उन्होंने बहुत बार उनकी दूसरी शिष्याओं को कहा था, she is purity itself, पवित्रता की साक्षात मूर्ति। बहुत दुबली पतली थी, शायद उसके लिए भी उनको लगता था कि इसका स्वास्थ्य भी उनका अच्छा नहीं था, तो हमेशा हर पत्र में कहते थे अच्छी तरह खाना खाओ, मेरे को फोटो तुम्हारा भेजो, कितना तुम्हारा वजन बढ़ा है बताओ। <laughs> इस प्रकार से निवेदिता मात्र 4 साल छोटी थी तो भी उसको डॉटर कह के बुलाते थे, और ये तो 3 ही साल छोटी थी, उसके साथ उनका संबंध देखते मान लो ग्रैंड डॉटर, <laughs> छोटी बेबी के साथ जैसा व्यवहार करते हैं, उनके पत्र आप देखिए हँसी भी आएगी, छोटी बेबी को जैसे पत्र लिख रहे, she is a teacher, और ऐसे बोलते हैं बेबी, इस प्रकार से जैसे बेबी को बुलाते हैं इस प्रकार से इतना प्रेम भी देते हैं, उस प्रकार से उसके साथ बात करते हैं। अद्भुत पत्र आप लिखने के बाद, ये पत्र अभी आपको जो नए पत्र सभी मिले हैं, ये सभी 9th volume of complete works of Swami Vivekananda में अभी समाहित हो गए हैं, तो उसमें आपको मिल जाएँगे। तो ये सिस्टर क्रिस्टिन, इनका जन्म हुआ जर्मनी में और 17th August 1866, Swami Vivekananda का 1863, इनका 1866, तो 1866 में उनका जन्म हुआ। और 3 साल की उम्र में ही फिर उसके माता-पिता, उनके पिताजी चले गए अमेरिका में, और केवल उनकी 17 साल की उम्र थी तभी उनके पिताजी गुजर गए। और गुजरते के जैसे Swami Vivekananda के जीवन में हुआ कि उनके पिताजी जब गुजर गए तो कुछ पैसा छोड़ के नहीं गए थे, बल्कि कुछ कर्ज करके ही गए थे। उसी प्रकार से इनके पिताजी भी कुछ कर्ज करके ही गए होंगे, तो उनकी आर्थिक परिस्थिति बहुत खराब थी।
ऐसी स्थिति में उन्हें सत्रह साल की उम्र में एक शिक्षिका की नौकरी स्वीकार की और अपनी माँ और छोटे, छोटी पांच उनकी बहनें थी, इन सब का, इन सब को संभालना, इन सब का लालन पालन करना, ये सब भार इतनी कम उम्र में, सत्रह साल की उम्र में सिस्टर क्रिस्टीन के ऊपर आ गया। इसीलिए बहुत ही इतनी कार्य के प्रति इतनी समर्पित थी, उसका समर्पण, उसकी भक्ति, उसकी पवित्रता, उसका उस इतनी शांत स्निग्ध ये विशेषता थी सिस्टर क्रिस्टीन की। और पहले तो वो बन गई Christian scientist, she was one of the few Christian scientist लोग बने Detroit में। उनको ट्रेडिशनल क्रिश्चियनिटी में उतना आनंद नहीं आया तो क्रिश्चियन साइंस में उन्होंने लिया था, दिलचस्पी उसमें ली थी। पर बाद में जब Swami Vivekananda पहली बार अठारह सौ चौरानवे में जब Detroit में प्रवचन देने आए, वो इतना प्र-, पहला ही प्रवचन सुना, बस पाँच मिनट प्रवचन सुनने के बाद ही वो और मिसेस फुंके, ये दोनों सहेलियां थी, बस उन्होंने समझ, पूरा जीवन उनका बदल गया। जितने प्रवचन हुए Swami Vivekananda के Detroit में, एक भी प्रवचन उन्होंने छोड़ा नहीं। बाद में 24 फरवरी को, जो अठारह चौरानवे, चौरानवे को, 24 February 1894, ये पहला दिन था जब Swami Vivekananda से वो मिली और उनका प्रवचन सुना, पर ज़्यादा बातचीत नहीं हुई थी। पर बाद में उनको जब पता पड़ा कि Swami Vivekananda ने वहाँ Thousand Island Park में कुछ गिने चुने शिष्याओं के, शिष्य शिष्याओं के साथ एक विशेष प्रकार का कार्यक्रम आध्यात्मिक शिविर जैसा रखा है, ये उसको पता कहीं से पड़ा, तो वो और मिसेस फुंके दोनों चली गई। 500 माइल से ज़्यादा उनको जाना पड़ा ट्रेन से, समुद्र पार करके, ऐसा करके उस समय के ज़माने में वो Detroit में थी और वहाँ से वो न्यूयॉर्क के पास जो Thousand Island Park, वहाँ पर आई। 6 July 1895, 6 जुलाई अठारह सौ पंचानवे, तब तक में इन लोगों का कार्यक्रम शुरू हो गया था। जैसा आपको पता है, जून महीने से ही तो Swami Vivekananda ने प्रवचन देना शुरू कर दिया था, 18 जून से। तो ये लोग तो पहले से शुरू, शुरू हो गई थी, कई लोग आ गए थे। ये लोग तो रात को पहुँचे एकदम, उस समय बरसात भी हो रही थी, फिर भी Swami Vivekananda ने उनको welcome किया। फिर वो सोच रहे थे आसपास की होटल में रह करके कार्यक्रम अटेंड करेंगे। स्वामी जी ने ग्रेशियसली उनको कहा नहीं, इनके साथ ही रहो, रहने की भी व्यवस्था कर दी। दूसरे ही दिन Swami Vivekananda जी ने क्रिस्टीन को बुलाया कि देखो, मैं कल कुछ लोगों को दीक्षा देने वाला हूं, तुमको देखकर कैसा लगता है कि तुम्हारी भीतर में आध्यात्मिकता बहुत है, पवित्रता बहुत है, तो तुम क्या दीक्षा लेना चाहोगी?
तो सिस्टर क्रिस्टीन बोला अवश्य। स्वामी जी बोले पर तुम्हारे साथ मेरी पहचान नहीं है। गुरु के लिए आवश्यक है कि शिष्य को अपनाने के पहले उसके साथ उसके बारे में उसको जानना आवश्यक है। तो मेरे पास एक विशेष विद्या है जिससे मैं किसी के मन की बातें जान सकता हूँ। तो तुम यदि कहो तो मैं इस प्रकार से ध्यान में चला जाऊँगा, तुम सामने बैठोगी और मैं तुम्हारे मन की सब बातें जान लूँगा। उसके लिए स्वीकार है? सिस्टर क्रिस्टीन कहा मुझे स्वीकार है। स्वामी जी बैठे ध्यान में। ध्यान के बाद उन्होंने कहा हाँ तुम्हारी दीक्षा होगी। सिस्टर क्रिस्टीन उस समय तो उन्होंने नहीं पूछा, बाद में उन्होंने पूछ लिया था, बाद में हमको पता लगा। वो तो सारे जीवन उन्होंने बताया नहीं था, एकदम उनके जब उनका जब मृत्यु आने की बात बाकी थी तब उन्होंने बोशी सेन को बोला था कि क्या बताया था स्वामी जी ने तुमको, क्या उन्होंने देखा तुम्हारे में। स्वामी जी ने बोले मेरे को अलग से बुला करके कहा कि मैंने देखा कि तीन आवरण और बाकी है तुम्हारे, और इसी जन्म में तुम्हारी तीसरी आंख खुल जाएगी, मतलब मुक्ति हो जाएगी। और सचमुच में ऐसा ही हुआ। मृत्यु के समय जो लोग नज़दीक थे, बोशी सेन नज़दीक थे, उन्होंने खुद अपने देखा, उन्होंने खुद ने आर्टिकल में लिखा है, अपनी स्वयं की आंखों से देखा कि मृत्यु के समय एक अद्भुत एक आभा उनके चेहरे पर आ गई थी और विशेष आनंद की अनुभूति मानो उसको हो रही है, विशेष उपलब्धि हो रही है, ऐसा हम लोग को प्रतीत हुआ। तो मानो Swami Vivekananda ने जो त्रिकालदर्शी थे, उन्होंने यौगिक शक्ति से उनको पहले ही पहचान लिया था कि यह साधारण जीव नहीं है। और जब वहाँ पर पहुँचे ये लोग तो सिस्टर क्रिस्टीन ने बहुत सरल भाव से कहा, वी हैव कम। उन्होंने पूछा कि इतनी रात को तुम आए हो, उतने दूर से न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क आए हो, कहाँ Detroit, वहाँ से इतनी दूर से आए हो। तब सिस्टर क्रिस्टीन ने कहा, we have come just as we would go to Jesus if he were still on earth and ask him to teach us. बोले हम लोग क्यों आए मालूम है? आज यदि जीसस रहते पृथ्वी पर तो उनके पास हम जाकर के जैसे शिक्षा ग्रहण करने के लिए जाते, उसी प्रकार से हम आपके पास शिक्षा ग्रहण करने के लिए आए हैं। स्वामी जी अभिभूत हो गए इस भक्ति से। उन्होंने यही कहा, if only I possessed the power of the Christ to set you free. बोले मेरे पास यदि क्राइस्ट का, जीसस क्राइस्ट के समान शक्ति रहती आध्यात्मिक, तो मुझे इसी समय तुमको मैं मुक्ति दे देता।
हो पावर तो उनके पास था, पर उन्होंने ये बात कही कि यदि जीसस क्राइस्ट के समान मेरे पास पावर रहता तो मैं तुमको इसी क्षण मुक्ति दे सकता। परंतु कहने का मतलब वो जिस सिस्टर क्रिस्टिन की इस प्रकार की जो निष्ठा, उसकी भक्ति, उसकी आंतरिकता, उसकी व्याकुलता, वो स्वामी जी पहली मुलाकात में समझ गए थे। फिर जब बाद में उनके साथ पत्राचार होता रहा, Swami Vivekananda के साथ सिस्टर क्रिस्टिन का बहुत पत्र लिखे जैसा बताया, और Swami Vivekananda जी उसको बहुत प्रेरित भी करते थे कि तुम मेरे पास या हमारे देश में महिलाओं की स्थिति बहुत ख़राब है, महिलाओं के लिए मैं शिक्षा के लिए मैं स्कूल खोल रहा हूँ, तुम तो शिक्षिका हो, तुम यहाँ पर बहुत काम कर सकती हो भारत में आकर के, तो यहाँ पर तुमने, तुम तो बहुत काम कर रही हो, परंतु वहाँ तुम्हारी बहुत ज़्यादा आवश्यकता है भारत में। ऐसा बार-बार इसको प्रेरित करते थे भारत आने के लिए, पर आखिर तक सिस्टर क्रिस्टिन नहीं जा पाई। उसके परिवार में इतनी सारी झंझटें थी, उतनी सारी समस्याएं थी, बहुत कॉम्प्लिकेशंस थे। पर जब उसकी माँ की मृत्यु हो गई 1902 में, तो उसके बाद फिर वो तुरंत भारत के लिए निकली। 1902 में अप्रैल महीने में फॉर्चुनेटली Swami Vivekananda जी चौ-, चौथी जुलाई को उनका शरीर गया, उसके पहले वो पहुंच गई और 5 दिनों तक अप्रैल महीने में सारा दिन स्वामी जी के साथ रह करके उसने दिन बिताए, अपने मन की मंशा पूरी की। पत्रों के द्वारा वो मिलती रहती थी और वो इतनी लज्जाशीला थी, इतना लज्जाशीला कि वो कुछ बोलती नहीं थी। और स्वामी जी बार बार बोलते, तुम्हारे पत्र ऐसा फॉर्मल लेटर लिखती हो, मैं तुमको इनफॉर्मल लेटर लिखता हूँ, तुम ऐसा फॉर्मल लेटर लिखते हो, आप कैसे हैं, फलाना ढिकाना। और इतनी लज्जाशीला थी। और ये स्वामी जी अपने बारे में बहुत सारा बोल रहे हैं जो किसी को लेटर में नहीं लिखा उन्होंने अपने स्वास्थ्य के बारे में, व्यक्तिगत के बारे में, व्यक्तिगत अपनी समस्या के बारे में, केवल सिस्टर क्रिस्टिन को लिखा। और सिस्टर क्रिस्टिन से बात कह रहे हैं कि तुम अपनी व्यक्तिगत मुझे बात बताओ, सिस्टर क्रिस्टिन नहीं लिखी, इतनी लज्जाशीला थी। तो मानो स्वामी जी उसके पर इतने फिदा थे, उसकी वो सरलता, उसकी पवित्रता, अद्भुत वह ऐसा संबंध स्वामी जी का, एक नया ही रूप हमको स्वामी जी का दिखता है जब सिस्टर क्रिस्टिन को उन्होंने जब पत्र लिखे हैं उसमें से हमको मिलता है। तो जो भी होगा स्वामी जी की बातों पर फिर सिस्टर क्रिस्टिन आ गई अपना जीवन निवेदित करने के लिए, निवेदिता के समान। तो और उसने फिर वहाँ से स्कूल में शुरू काम किया और उसके पास तो वो तो उसके, उसके खुद का तो पैसा नहीं था, तो मिसेस ओली बुल ने, जैसा कल हमने कहा धीर माता, वो कल कई लोगों को स्पॉन्सर करती थी, तो इसका पूरा खर्चा ये भी उन्होंने स्पॉन्सर किया मिसेस ओली बुल को। तो वो थोड़ा सा जो डॉलर देती थी उसी से वो अपना गुजरान चलाती थी।
तो जीवन भर गरीबी में रही थी, इसलिए कोई उसको ज़्यादा उसकी कोई आवश्यकता भी नहीं थी। अपने गुजरान के लिए वो जो मिलता था उसी में चला लेती थी और पूरे प्राण भर प्राण दे करके जी जान से लग गई ये बच्चियों की सेवा में। और वहाँ पर यह जो हाउस था सेवेंटीन बोसपारा लेन, जहाँ पर कि उस समय स्वामी विवेकानंद स्कूल था, बाद में उसका नाम निवेदिता स्कूल हुआ, उसमें वो इतनी पॉपुलर हो गई और हाउस ऑफ सिस्टर्स कहा जाता था, क्योंकि निवेदिता भी साथ में थी। ये दोनों विदेशी नारियाँ पढ़ाती थी, ये सब कुछ। बाद में महिलाओं के लिए उन्होंने क्लास शुरू की। तो वो सोच रहे थे आठ या दस महिला आएगी। आप सोच सकते हैं डेढ़ सौ डेढ़ सौ महिलाएँ कलकत्ता की उस समय जो अपना चेहरा किसी को नहीं दिखाती थी, बाहर नहीं निकलती थी, ऐसा जादू ये सिस्टर क्रिस्टिन ने अपने प्रेम के द्वारा दिया। और ये निवेदिता डायनेमिक, इधर निवेदिता एकदम डायनामिक, और लेक्चर उनके बहुत जोरदार लेक्चर, एकदम तेज लेक्चर, इधर ये शीतलता। और लड़कियां भी जो बच के लड़कियां थी वो भी बोलती थी कि निवेदिता है सूर्य के समान है, और क्रिस्टीन, सिस्टर क्रिस्टीन बोले चंद्र के समान है, चंद्र शीतलता देता है और सूर्य प्रखर होता है, तेजस्विता चाहिए तो तेजस्वी देखनी हो तो निवेदिता। ये दोनों का पार्टनरशिप जो चला, अद्भुत ऐसा पार्टनरशिप चला कि वो जो हाउस ऑफ सिस्टर्स के नाम से जो प्रख्यात हुआ, इतना प्रख्यात हुआ कि धीरे धीरे करके पच्चीस, तीस, पचास, साठ, सत्तर, डेढ़ सौ, दो सौ महिलाएं बढ़ती ही गई। और बहुत अच्छा, और छोटी बच्चियों की तो ट्रेनिंग चल ही रही थी। ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही वो स्कूल बहुत अच्छा उन्होंने काम किया। बारह वर्ष तक उन्होंने इतना कठिन परिश्रम किया। उसके बाद उन्नीस सौ चौदह में वहाँ पर अमेरिका गई अपने घर वालों से मिलने के लिए, और उसी समय वर्ल्ड वॉर शुरू हो गया, तो वहीं पर वो रुक गई। दस साल तक वो फिर आ नहीं पाई। अभी जैसे हम लोग ये कोरोना <laughs> वायरस में फंसे हुए हैं, लॉकडाउन में कई लोग फंस गए तो फंस गए, बाहर नहीं निकल पा रहे, जहाँ गए वहीं फंस गए। हमारे गुणेशानंद जी इधर फंस गए ये लॉकडाउन के कारण। एयर फ्लाइट ही नहीं मिल रही है अभी, <laughs> इंटरनेशनल फ्लाइट ही बंद है अफ्रीका की, उसके कारण हमको अभी एक सौ आठ विचार करिए, एक सौ आठ हमने सोचा नहीं था, कल्पना नहीं की थी। अब ईश्वर की कृपा से एक सौ आठ प्रवचन हो गए भागवत कथा के, अभी नोट आउट है <laughs> चल रहा है, ये भी ईश्वर की कृपा। तो जो भी होगा उस समय वो वर्ल्ड वार के कारण ऐसी सिचुएशन हो गई थी जैसे अभी कोरोना वायरस के कारण हुई है। बाहर निकलना मुश्किल था, ट्रैवल करना मुश्किल था, अमेरिका से भारत आना, जहाज मिलते नहीं थे, हवाई जहाज तो थे ही नहीं।
दस साल के बाद वो 1924 में आई, तब तक में स्कूल का मैनेजमेंट चेंज हो गया था, फिर उनको भी उनका स्वास्थ्य भी इतना अच्छा नहीं था, फिर उन्होंने स्कूल का काम नहीं किया उन्नीस चौबीस में आकर के। फिर ये बोशी सेन के साथ उनका बहुत अच्छा संबंध था, तो बोशी सेन उनको फिर ले गए अल्मोड़ा। अल्मोड़ा में दो साल तक वहाँ रही और अल्मोड़ा में उनकी कई स्मृतियाँ आपको मिलेगी। और बोशी सेन ने जो विवेकानंद रिसर्च इंस्टीट्यूट शुरू की है, वहाँ पर हमारी रामकृष्ण कुटीर है अल्मोड़ा में, उसके ठीक सामने ही, ठीक बाजू में ही आपको ये विवेकानंद रिसर्च इंस्टीट्यूट मिलेगी जो बोशी सेन ने शुरू की थी। तो वहाँ पर उनका घर था, तो वो सिस्टर क्रिस्टीन उनके साथ रही। और फिर बाद में अमेरिका गई, बोशी सेन के साथ ही अमेरिका गई। तब तक में स्वास्थ्य खराब हुआ था तो वो अमेरिका के टूर में गई पर वापस नहीं आई पाई। वहीं पर अमेरिका में उनका शरीर स्वास्थ्य और ख़राब हुआ। 27 मार्च 1930 को उनका शरीर चला गया at the age of 65 years, पैंसठ साल की उम्र में, न्यूयॉर्क में। उनकी एक, अ, सहेली थी जिसकी, जिसका नर्सिंग होम था, इसलिए कुछ पैसा नहीं लगा, ट्रीटमेंट फ्री हो गया। परंतु बोशी सेन बोलते हैं, I saw a glow in her face and a blissful parting smile and radiating peace. अद्भुत शांति उनके चेहरे से और अद्भुत आभा उनके चेहरे से झलक रही थी और एक बहुत ही सुंदर स्मित मुस्कुराहट उसके चेहरे पर थी जब वो उन्होंने शरीर छोड़ा। तो मानो Swami Vivekananda ने जो कहा था, इसी जन्म में तीसरी आंख खुलेगी, मुक्ति प्राप्त होगी, वह मानो सार्थक हुआ Swami Vivekananda की बात। और निविद, जिस प्रकार से निवेदिता ने भारत को प्रेम किया, उसी प्रकार से सिस्टर क्रिस्टीन ने भारत को जितना प्रेम किया बहुत कम लोगों ने किया होगा, कोई विदेशी ने इतना प्रेम नहीं किया होगा। और वो प्रेम उनको मिला Swami Vivekananda. Swami Vivekananda की सावर बोलती थी, जब Swami Vivekananda इंडिया शब्द बोलते थे, वो एक पांच अक्षर का शब्द इंडिया, उसमें कितनी सारी भावनाएं, कितना उनका प्रेम झलकता था। और वही प्रेम ट्रांसफर हुआ सिस्टर क्रिस्टीन के पास। सिस्टर क्रिस्टीन ने कभी सारे जीवन में भारत की किसी भी प्रकार की कोई आलोचना नहीं की। जानती थी उसमें है, बहुत सारे हैं, अभी भी समाज में बहुत सारी कुरीतियां थी, एक भी बार भारत के बारे में कोई नेगेटिव बात सिस्टर क्रिस्टीन के मुंह से नहीं निकली। चुपचाप मौन होकर के बहनों की शिक्षा का प्रयत्न करते रही, जितना हो सके भारत की सेवा करती रही। अद्भुत सेविका, भारत की अद्भुत सेविका sister Christine. Unfortunately sister Christine के बारे में बहुत छोटी एक किताब है, बहुत छोटी किताब, a portrait of Sister Christine Pravraji के व्रज प्राणा, किंतु और भी बड़ी किताब जैसे निवेदिता की निकली ऐसे निकलना चाहिए, क्योंकि अद्भुत उनका जीवन था। उनको ब्रह्मचर्य दीक्षा भी दी थी। 5 लोगों को Swami Vivekananda जी ने Thousand Island Park में ब्रह्मचर्य दीक्षा थी, दीक्षा दी थी। उसमें से एक थे, एक थी ये सिस्टर क्रिस्टीन। और ये हमने जैसे कहा था, लास्ट डे में, Thousand Island Park के लास्ट डे में Swami Vivekananda केवल 2 लोगों के साथ वॉकिंग में गए, सिस्टर क्रिस्टीन और उनके साथ मिसेस फुंके, ये 2 जन। और फिर एक पेड़ के नीचे स्वामी जी ने कहा, let us try to meditate like Buddha, like Buddha, ये समझ जाओ, ये मानो बोटरी के अंडर में जैसे भगवान बुद्ध बैठे थे, हम लोग भी इस पे-, पेड़ के नीचे बैठ के ध्यान करेंगे। और ऐसे गहने ध्यान में मुग्न हो गए, मानो एक काष्ठ की प्रतिमा। इधर जोर से तूफान आया, कोई उन पर कोई असर नहीं हुआ। सब लोग दौड़ते दौड़ते आए, छाता लेकर के, रेनकोट लेकर के। बहुत देर बाद स्वामी जी की वो निर्विकल्प समाधि वो टूटी, फिर वो वापस आए। ये लास्ट डे की बात है। वो उसकी प्रत्यक्ष दर्शिनी थी ये सिस्टर क्रिस्टीन, और इसके कारण इसके मन पर बहुत प्रभाव पड़ा कि निर्विकल्प समाधि किसको बोलते हैं। इसका फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस नहीं हुआ पर विटनेस, फर्स्ट हैंड विटनेस वो थी, विटनेस वो थी, और उनको पता लगा कि कैसे समाधि में होता है। और स्वामी जी कितना प्यार करते थे सिस्टर क्रिस्टीन को, 90 से ज़्यादा, 90 पत्र लिखे। दो ही पत्र की बात हम करेंगे, ऐसे तो बहुत सारे सुंदर पत्र हैं, दोनों दो पत्र ऐसे लिखेंगे जहां पर कि उन्होंने निवेद, अ, सिस्टर क्रिस्टीन को पोएम लिख के दिया, सिस्टर क्रिस्टीन को पोएम लिख के दिया, टू एन अर्ली वायलेट। एक पोएम था to an early violet, what though thy bed be frozen earth, मतलब सिस्टर क्रिस्टीन को दिलासा देने के लिए, उसके जीवन में बहुत कठिनाइयाँ थी, वो कठिनाइयाँ पार करने के लिए, हिम्मत देने के लिए बोल रहे हैं Swami ji, to an early violet. ये अर्ली वायलेट क्यों बोला? वायलेट का जो फ्लावर होता है जब सीजन में आता है तब उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होता, पर जो सीजन के पहले का जो फ्लावर यदि कोई करना चाहे तो उसको बहुत संघर्ष करना पड़ता है। कभी बर्फ की वर्षा होती है उसके सामने उसको करना पड़ता है, सीजन खराब होती है, वर्षा होती है, उसके सामने उसको टिकना पड़ता है। तो early violet, not violet, early violet को किस प्रकार से संघर्ष जाना पड़ता है, तो सिस्टर क्रिस्टीन को बोले, बोल रहे हैं कि तुम्हारा जीवन भी अर्ली वायलेट के समान है और अर्ली वायलेट के समान तुमको अड़िग रहना पड़ेगा और संघर्ष करके जीत लेना पड़ेगा। कितना सुंदर उन्होंने वह संदेश दिया है। To an early violet, what though thy bed be frozen earth, thy cloak the chilling blast, what though no male to cheer thy path, thy sky with gloom overcast, what though if love itself doth fail, thy fragrance stood in vain, what though if bad over good prevail and vice over virtue reign, change not thy nature gentle bloom, thou violet sweet and pure, but ever pure thy sweet of perfume, unasked, unstinted, sure. यह स्वामी जी ने लिखा टू द अर्ली वायलेट, अकाल कुसुमित वायलेट के प्रति। अकाल कुसुमित मतलब जो सीजन में होने के पहले वसंत ऋतु में प्रफुल्लित होता है साधारणतः, पर शीतकाल में यदि वो प्रस्फुटित हो तो उसे तुषार शीतल जलवायु में संग्राम करके प्रस्फुटित होना पड़ता है। ऐसे ही शीतकालीन दिवस में प्रस्फुटित वायलेट की चित्रकल्पना पर अवलंबित यह कविता स्वामी जी ने रची, जिसका अनुवाद किया सुमित्रानंद पंत ने। अकाल सुमित वायलेट के प्रति, चाहे हिमाच्छादित धरा तेरी शैया हो, ठिठुरती ठिठुरती हुई सर्दी आंधी हो तेरा कंचुक, चाहे बिना उल्लसित करने वाले साथी के एकाकी ही चलना हो, तेरा आकाश घनाच्छादित हो जाए और प्यार स्वयं धोखा दे जाए, तुम्हारी सुरभि व्यर्थ बिखर जाए, चाहे शुभ पर अशुभ विजय पा जाए, शासन करे अशोभन शोभन मुंह की खाए, फिर भी हे वायलेट तुम अपनी पावन मधुर प्रकृति कोमल विकास किंचित मत बदलो, बल्कि अयाचित अपनी सुगंधि बिखेर जाओ, गति न रुके, विश्वास न खो, अपनी सुगंधि बिखेरे जाओ। और बस यही काम किया, यही काम किया जो स्वामी जी ने कहा था। उन्होंने पत्र में लिख करके अर्ली वायलेट के प्रति वही उन्होंने काम किया कि आखिर जिंदगी तक वो अर्ली वायलेट के समान रही, अविचल रही, संघर्ष करती रही और सुगंध अपनी वहां पर प्रसरित करती रही। और दूसरी एक उन्होंने एक कविता लिख करके भेजी थी 14 अगस्त 1900 को, पोएम था thou blessed dream, thou blessed dream. इसमें कहते हैं स्वामी जी दाउ ब्लेसेड ड्रीम में कि if things go ill or well, if joy rebounding spreads the face or sea of sorrow swells, it is a dream, a play, a play we each have part, each one to weep or laugh as may, each one his dress to don, alternate shine or rain. Thou dream, O blessed dream, spread far and near thy veil of haze, tone down the lines so sharp, make smooth what roughness seems, no magic but in thee, thy touch makes deserts bloom to life, harsh thunder, sweetest song, fell death, the sweet release. कहते हैं कि किस प्रकार से स्वामी जी उनको, सिस्टर क्रिस्टिन को इस प्रकार से ढाढ़स बंधाते हैं और संघर्ष के लिए आह्वान करते हैं। ओ स्वर्गीय स्वप्न, 17 अगस्त 1900 ईस्वी को पेरिस में भगिनी क्रिस्टिन में ग्रिंडस्टील को लिखित, क्रिस्टिन ग्रिंडस्टील उसका नाम था, सरनेम था ग्रिंडस्टील, दाऊ ब्लेसेड ड्रीम नामक कविता का काव्यानुवाद सुमित्रानंद पंत। ओ स्वर्गीय स्वप्न, अच्छा या बुरा समय बीतता है, कभी हर्षातिरेक से हृदय गदगद होता है और कभी दुखों के सागर लहराने लगते हैं। यही हम सभी सुख दुख से प्रभावित हो, कभी रोते और कभी हंसते हैं। हम अपने अपने रंग में होते हैं और ये दृश्य अदल बदल कर आते रहते हैं, चाहे सुख चमके या दुख बरसे। ओ स्वप्न, ओ स्वर्गीय स्वप्न, यह कुहर जाल फैलाकर सब कुछ ढक दो, इन तीखी रेखाओं को कुछ और मधुर करो और परुष को जरा और कोमल कर दो। ओ स्वप्न, केवल तुम्ही में जादू है, तुम्हारे स्पर्श से रेगिस्तान उपवन बनकर लहराते हैं, कड़कती बिजलियों का भीषण घोष मधुर संगीत में बदल जाता है और मृत्यु एक सुखद मुक्ति बनकर आती है। कितनी सुंदर ये भावनाएं Swami Vivekananda जी ने सिस्टर क्रिस्टिन को दे करके उनको बल्कि भले दुबली पतली थी पर उनके मन को इतना स्ट्रांग बनाया, इतना वह मजबूत बनाया कि वो सारी जितने समस्याओं को उसने बहुत ही बहादुरीपूर्वक उसके सामने उसने युद्ध किया और अंत में विजय प्राप्त की, मुक्ति प्राप्त की, मृत्यु पर विजय प्राप्त की। बहुत सुंदर ये सिस्टर क्रिस्टिन के प्रति हमारी आज की श्रद्धांजलि। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री रामकृष्णार्पणमस्तु।